नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज बात करूंगी कपूर के एक ऐसे उपाय का, और वो भी उपाय भी मम्मी के करने का है, माँ के करने का है। इस उपाय को माँ करे घर में। कपूर के उपाय आप जानते हैं कि कितने फ़ायदेमंद हैं, वैज्ञानिक सम्मत भी है ये, शास्त्र सम्मत भी है ये, और स्वास्थ्य सेहत के हिसाब से भी है ये। इन सभी जगहों से ये बहुत महत्वपूर्ण है, सभी प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है। स्वास्थ्य के लेकर कि अगर सांस की तकलीफ़ हो तो कपूर को सूंघने से फेफड़े जो है वो काम करना शुरू कर देते हैं और सांस की तकलीफ़, परेशानी कम होती है। वैज्ञानिक तौर पर घर में अगर इसका प्रयोग किया जाए तो जो वायरस होते हैं वो दूर होते हैं। और शास्त्रोक्त तो है ही, हमारे यहाँ मान्यता है इसकी कपूर की, कि कपूर जलाने से हमारे घर के जितने भी नकारात्मकता होती है, नेगेटिविटी होती है, जितने भी बुरी बातें हैं, बुरी बलाएँ होती हैं, सब कुछ होता है, वो सब ख़त्म हो जाता है, दूर हो जाता है। तो कपूर का बहुत महत्व है। अब आज तो मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कपूर माँ किस प्रकार प्रयोग करे। आपके घर में जो सारे कार्य रुके हुए हैं, मंगल कार्य रुके हुए हैं, जैसे कि आपके विवाह शादी सगाई का, रिश्तों का भी कार्य रुका हुआ है, बच्चों के, वो सबसे बड़ी परेशानी है। नौकरी ना मिले वो उससे भी बड़ी परेशानी है कि वो भी कार्य रुका हुआ है। कारोबार ठप पड़ा है, वो सबसे ज़्यादा परेशानी है, क्योंकि जब कारोबार ही नहीं है तो बाकी सारी बातें तो फिर धन नहीं आता कारोबार से, तो फिर सारी बातें बेकार हैं, क्योंकि सारे काम नहीं हो पाते जब कारोबार नहीं चलते और धन नहीं आता। तो तो सभी चीज़ें अपनी अपनी जगह बहुत इम्पोर्टेंट हैं, बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसलिए ऐसे क्या उपाय किए जाएं कि सभी कार्य जितने भी हैं वो सारे एक साथ शुरू हो जाएं और लगातार शुरू हो जाएं और एक तरह से पूरा तरह से चमत्कार दिखे कि काम शुरू हो गए हैं। तो विशेष तौर से मम्मी इस उपाय को, माँ इस उपाय को ज़रूर करे। और माँ के किए हुए उपाय आप वैसे भी जानते हैं कि बहुत जल्द फलदायी होते हैं। माँ की जो अंदर की वाइब्रेशन होती है वो जब बाहर निकल के ब्रह्मांड में जाती है तो वो सीधी ईश्वर से कनेक्ट करती है, सीधी ईश्वर के साथ जाके उसकी भावनाएं मिलती हैं और तुरंत कार्य होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए माँ जिन उपायों को करती है वो उपाय बहुत जल्द फलीभूत होते हैं। तो आज का जो उपाय है वो मैं माँ को करने के लिए कह रही हूँ, क्योंकि ये ऐसे उपाय, इस प्रकार के उपाय बच्चे कम ध्यान देते हैं, माँ ही ज़्यादा ध्यान देती है। माँ को ही इस बात की सबसे ज़्यादा फिक्र चिंता रहती है कि बच्चों के विवाह शादी, कैरियर, उनका, उनकी पढ़ाई लिखाई, घर में धन, पति का कारोबार, बच्चों की नौकरी, पति की नौकरी, सब चीज़ों की चिंता माँ घर में बैठी ही करती रहती है और उसकी चिंता अपने लिए, खुद के लिए कम होती है, अपने परिवार के लिए ज़्यादा होती है। इसलिए उसकी भावनाएं सीधी ईश्वर से संबंध बनाती हैं और माँ के द्वारा किया गया हर उपाय तुरंत सफल होता है। आज जो उपाय आपको बताने वाली हूँ उसको video के लास्ट तक आप सुनिएगा, देखिएगा मैं किस तरह से बता रही हूँ कि कपूर का उपाय माँ किस प्रकार करे और कहाँ कैसे प्रयोग में लाए, उसको किन जगहों पर प्रयोग में लाए और फिर वो उसका पुनः प्रयोग करे या वहाँ से हटाए या क्या करे, वो सारी चीज़ें भी मैं आपको बताने वाली हूँ। घर में इसका प्रयोग करना है, कहीं मम्मी को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो video का उपाय बताऊं उससे पहले मैं एक छोटा सा निवेदन आपसे करना चाहूँगी कि अगर video आप बहुत प्यार से देखते हैं, आपको अच्छा लगता है तो video को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह के लाभवर्धक video लगातार मिलते रहे, इनका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। तो बात करती हूँ आगे उपाय की। <clears throat> कपूर जो होता है, कपूर बहुत फ़ायदेमंद है। कपूर की छोटी छोटी टिक्कियाँ ले लें। देखिए, हम नहीं जानते <clears throat> कि हमारे घर में आ, किस प्रकार की नेगेटिविटी फैली हुई है जो हमारे सारे काम रुके हुए हैं। कई बार हमें पता नहीं चलता, हम बस खाली चिंता ही करते रह जाते हैं कि ये काम नहीं हो रहा, वो काम नहीं हो रहा। लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो हम जान नहीं पाते। तो उन सभी का एक ही इलाज, एक ही उपचार बता रही हूँ कि कपूर जो होता है वो किसी भी प्रकार की आपके घर में वास्तुशास्त्र हो, वास्तु सम्मत हो, किसी की नज़र लगी हो, आ, किसी ने कुछ किया कराया हो, घर में कोई नेगेटिव चीज़ें ऐसी पड़ी हुई हों, कुछ बना हुआ ऐसा हो घर में जिनके कारण सारी रुकावटें आ रही हों। हम बहुत सारे उपाय करते हैं लेकिन कई बार कई चीज़ों के बारे में हमें घर में क्या चल रहा है वो पता नहीं चलता और वो रुकावटें बनी रहती हैं। फिर हम कहते हैं उपाय फेल हो गए हैं, शादी विवाह के उपाय भी फेल हैं, नौकरी को लेकर भी फेल हो रहे हैं, सब उपाय फेल हो रहे हैं हमारे, लेकिन वो कारण घर में कहाँ रुका हुआ होता है वो हम जान नहीं पाते। तो मम्मी क्या करे कि कपूर की जो छोटी छोटी टिक्कियाँ मिलती हैं वो छोटी छोटी टिक्कियाँ ले लें। उनको वो चाहे जानती हैं चाहे नहीं जानती हैं, चाहे आपके सही है चाहे गलत है, लेकिन उनको उस जगह पर उन कपूर की टिक्कियों को रख देना बहुत ज़रूरी है। एक तो आपके जो सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, चाहे आपकी सही बनी है चाहे गलत बनी है, कुछ भी है, आपकी सीढ़ियों पर एक कपूर की टिक्किया ज़रूर रखिए। अब ये भी बताऊंगी कि इन टिक्किया को कब बदलना है, आगे चल के बताऊंगी कि कब बदलना है और कब कैस किस प्रकार से इनको चेंज करना है। तो एक तो आपकी सीढ़ियों में मम्मी कपूर की टिक्किया ज़रूर रखें, एक लैट्रिन में ज़रूर रखें कपूर की टिक्किया।
और एक आपके बाथरूम में कपूर की टिकिया ज़रूर रखें। ये इन जगहों पर कपूर की टिकिया रखना बहुत ज़रूरी है। किचन में आपके कपूर की टिकिया अवश्य रात को, मैंने एक पहले भी video बनाया हुआ है कि मम्मी रात को सब काम निपटा ले, किचन साफ़ कर दे, बर्तन वर्तन जूठे ना हो, तो उस वक्त उसमें सोने से पहले एक बार एक कटोरी में, चांदी की कटोरी बताई थी, उसमें दो लौंग और कपूर की टिकिया ज़रूर जला दे ताकि शुभता ही शुभता रहे किचन में, अन्न धन की कमी ना हो। और इसके साथ ही कपूर की टिकिया बरामदे में ज़रूर रखें। कमरे भी कोई गलत साइड में बने हुए हैं तो उन कमरों में भी एक एक कपूर की टिकिया रखें। लैट्रिन बा, बाथरूम में, सीढ़ियों में और बरामदे में और कमरों में सभी जगह एक एक कपूर की टिकिया अवश्य रख दें उसमें। और वो कपूर की टिकिया सारी रखने के बाद क्या करें कि कपूर की टिकिया उड़ उड़ती हैं, वो ख़त्म हो जाती हैं समय आने पर अपने, है ना। तो जैसे ही वो ध्यान रखें कि कितने दिन बाद वो कपूर की टिकिया समाप्त हो जाती है, जैसे ही वो कपूर की टिकिया समाप्त हो जाती है तो वो वहाँ पर नई टिकिया वहाँ कपूर की रख दें। दो दिन, चार दिन, पाँच दिन बाद कपूर की टिकिया जैसे वो वहाँ से ख़त्म हो जाए, वहाँ से कपूर उड़ जाए, तो वहाँ पर नई टिकिया रख दें। इस उपाय को लगातार करके देखें मम्मी कि एक महीने में कितनी टिकिया लगेंगी, बीस पच्चीस टिकिया लग जाएंगी, उतना सा वो खर्च होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि सभी जगह कपूर की टिकिया बदलें और पूजा घर में कपूर से आरती करें, पूजा करें, अवश्य संध्या समय में अवश्य आरती करें कपूर से। तो ये कपूर के उपाय थे, मम्मी अवश्य करें। घर में सारे मांगलिक कार्य, नौकरी, विवाह, कारोबार सब शुरू हो जाएंगे। तो ये छोटी सी एक जानकारी थी। video आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ किसी अगले video में, तब तक के लिए आप सबका video देखने के लिए धन्यवाद।